अपने पिछले वीडियो में हमने evaporator और उसके working principle के बारे में बताया है। आज की इस वीडियो में आइए condenser के बारे में चर्चा करते हैं। Evaporator और condenser के बीच कोई बड़ा अंतर नहीं है। दोनों का डिज़ाइन लगभग एक जैसा ही है, बस इनकी वर्किंग थोड़ी अलग है। सबसे पहले जानते हैं कि condensation क्या है। जब किसी बर्तन में पानी गर्म किया जाता है तो पानी लिक्विड से गैस में बदल जाता है। पिछले वीडियो में हमने बताया था कि यह evaporation का प्रोसेस है। वहीं evaporation के रिवर्स प्रोसेस को condensation कहते हैं। जब वेपर स्टेट में पानी को ठंडा किया जाता है तो यह वापस liquid state में बदल जाता है। इसका एक सबसे अच्छा एग्जाम्पल है रेन। सूर्य की गर्मी के कारण पृथ्वी में पानी थोड़ा-थोड़ा करके गैस में बदल जाता है। जैसे-जैसे वेपर ऊपर उठता है, टेम्परेचर घटता जाता है, जिस वजह से वेपर लिक्विड में बदल जाता है और यही बारिश के रूप में हमें दिखाई देता है। इसी तरह condensation के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं। Refrigerant, जो कि chiller के condenser में वेपर स्टेट में होता है, उसे कूलिंग टावर के पानी का इस्तेमाल करके ठंडा किया जाता है और लिक्विड फॉर्म में कंडेंस्ड किया जाता है। इसीलिए हम इसे condenser कहते हैं। अब हम evaporator और condenser के बीच का अंतर देख सकते हैं। Evaporator में एएचयू से पानी इनलेट के रूप में आता है, वहीं condenser में कूलिंग टावर से पानी इनलेट के रूप में प्रवेश करता है। Refrigerant evaporator में नीचे की ओर से एंटर करता है और condenser में ऊपर की तरफ से एंटर करता है। कुछ लेटेस्ट chiller में refrigerant evaporator के ऊपर की तरफ से आता है। Refrigerant को evaporator में गर्म किया जाता है, वहीं refrigerant को condenser में ठंडा किया जाता है। Condenser को शेल और ट्यूब हीट एक्सचेंजर भी कहा जाता है। इसमें पानी का डिब्बा और बेफल भी हैं। इसके साथ ही refrigerant के लीकेज को रोकने के लिए दोनों एंड्स को सील कर दिया गया है। अब देखते हैं कि यह कैसे काम करता है।
कूलिंग टावर से पानी condenser में प्रवेश करता है और पूरे coil में घूमता है। कंप्रेशर से आने वाला refrigerant हाई टेम्परेचर और वेपर स्टेट में condenser में प्रवेश करता है। coil में पानी लो टेम्परेचर और refrigerant हाई टेम्परेचर पर होता है। जब refrigerant coil पर गिरता है तो थर्मोडायनेमिक्स के नियम के अनुसार refrigerant में मौजूद हीट coil के पानी में चली जाती है। जैसे ही refrigerant की गर्मी पानी में जाती है, refrigerant का तापमान कम हो जाता है और वो वेपर स्टेट से liquid state में बदल जाता है। liquid state में बदलने के बाद refrigerant एक्सपेंशन वाल्व में चला जाएगा। गर्म पानी कूलिंग टावर में जाता है, जहां उसे ठंडा किया जाता है और फिर ये वापस condenser में चला जाता है। यह condenser का working principle है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दें और अपने एप्रिसिएशन, सजेशंस और डाउट्स हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.